हेलो एवरीवन, देखिए जो आज का लेक्चर है इसमें हम लोग mechanism of plastic deformation देखेंगे कि माइक्रोस्कोपिक लेवल पे plastic deformation एक्चुअली कैसे होता है, Slip क्या होता है, Twinning क्या होता है, राइट। फिर हम देखेंगे Slip systems क्या होते हैं, जिसमें हम slip planes और Slip डायरेक्शन की बात करेंगे। और इस लेक्चर को करने के बाद आप इजीली इस क्वेश्चन का आंसर दे पाएंगे कि जो बीसीसी और एफसीसी होते हैं वो जनरली डक्टाइल होते हैं, जबकि जो एचसीपी होते हैं वो ब्रिटल होते हैं, राइट। और लेक्चर चालू करने के पहले मैं ये चाहता हूँ कि आप जरा इस इमेज को फोकस करें, राइट। इस इमेज में बेसिकली ये दिखा है कि एक एज डिसलोकेशन है, वो आपको दिख रहा है कि वो लेफ्ट साइड से ट्रेवल करना चालू कर रही है और राइट साइड तक पूरे क्रिस्टल में स्वीप आउट कर गई। और जब वो पूरे क्रिस्टल को स्वीप आउट कर गई तब अपन ने बोल दिया कि क्रिस्टल में plastic deformation हो गया, राइट। और अगर आपने डिसलोकेशन के बारे में अभी डिटेल में नहीं देखा है तो मेरे इस लेक्चर में जाके देख सकते हैं, मैंने बहुत डिटेल में कवर करा है डिसलोकेशन, राइट। अब देखो ये तो था थोड़ा इमेज वाइज आपने समझ लिया कैसे हो रहा है, ठीक है। बॉन्ड ब्रेक हो रहे हैं और न्यू बॉन्ड की फॉर्मेशन हो रही है, और इस तरीके से ये जो हाफ प्लेन है, ये रेड कलर का आपको दिख रहा है कि वो रेड कलर का प्लेन जो है हाफ प्लेन वो बढ़ते जा रहा है और क्रिस्टल को स्वीप आउट कर गया, राइट। अब अपन जरा चलते हैं थोड़ा नोट्स में कि इसको अपन लिखेंगे कैसे, राइट। तो भैया जरा यहाँ पे फोकस करो। सबसे पहले अपन एक चीज़ देखते हैं कि plastic deformation क्या होता है, राइट। Plastic deformation को अगर मैं डिफाइन करूं तो ऐसा है, अगर अपन माइक्रोस्कोपिक लेवल पे बात करें, राइट, तो microscopically it is the net movement of large number of atoms in response to applied shear stress, right. क्या होगा basically, large number of atoms move करेंगे in response to applied shear stress. यहाँ पे shear stress वर्ड बहुत इंपॉर्टेंट है, उसके बारे में अपन डिटेल में बात करेंगे कि वो shear stress में क्यों बोल रहा हूँ, टेंसाइल स्ट्रेस या कंप्रेसिव स्ट्रेस क्यों नहीं बोल रहा हूँ, ठीक। अभी आपने इमेज देखा था, उसमें देखा था कि large number of atoms move कर रहे हैं, राइट। उसी को आपने क्या बोला, plastic deformation बोला। और क्योंकि ये लार्ज नंबर ऑफ एटम्स होते हैं, इस वजह से क्या होता है कि जब आप फोर्स रिमूव करते हो, जैसे मान लो ये बॉडी थी, इस पर मैंने मान लो टेंसाइल स्ट्रेस लगाया, ठीक, इसको मैं खींच रहा हूँ दोनों साइड से, इसके अंदर क्या हुआ, अगर plastic deformation होता है, जैसे मान लो ये स्टील की रॉड होती है और इसमें plastic deformation होता, तो क्या होता, लार्ज नंबर ऑफ एटम इसमें मूव करते, और जब मैं फोर्स को रिमूव कर देता फिर भी क्योंकि वो लार्ज नंबर ऑफ एटम्स एक साथ मूव कर जाते, इसलिए जब मैं फोर्स को रिमूव करता तो भी वो वापस अपनी इनिशियल पोजीशन पे नहीं आ पाते, इनिशियल पोजीशन पे नहीं आ पाते, इसलिए अपन बोल देते हैं कि प्लास्टिक या फिर परमानेंट डिफॉर्मेशन बॉडी में हो चुका है, राइट। तो ये था भैया plastic deformation की डेफिनेशन, ठीक। अब अगर अपन mechanism की बात करें कि mechanism क्या होते हैं plastic deformation के, राइट, तो भैया ऐसा है कि बेसिकली दो mechanism एग्जिस्ट करते हैं क्रिस्टलाइन मटेरियल्स में, एक होता है Slip mechanism और एक होता है Twinning, राइट।
अभी मैंने आपको जो वो जीआईएफ दिखाई थी, राइट, वो जीआईएफ जो थी अगर चाहें तो फिर से दिखा सकते हैं, ठीक है। ये जो जीआईएफ है ये बेसिकली Slip mechanism के थ्रू plastic deformation हो रहा है, राइट। Slip का ऐसा हिसाब है कि Slip की पहले तो डेफिनेशन समझो, तो it is the slipping of one plane of atom over the adjacent plane under the shear stress, ठीक। एक प्लेन ऑफ एटम पूरा का पूरा Slip कर जाएगा दूसरे प्लेन ऑफ एटम पे, ठीक है, under the influence of a shear stress, this is known as slip, right. अगर आपको इसको समझना है तो भैया ऐसा है कि अगर आपने बचपन में वो कार्ड्स खेले हो, ताश के पत्ते जो आते हैं उसको पीसा हो, राइट, तो जो पत्ते होते हैं वो उनकी जो स्लाइड होती है, स्लाइडिंग जो होती है एक दूसरे के ऊपर, ठीक उस तरीके से अपन इसको समझ सकते हैं। तो इसकी एनालॉजी अगर मैं बताऊं तो एनालॉजी ये है प्रैक्टिकली कि sliding of playing cards against each other, right. इस तरीके से आप प्रैक्टिकली समझ सकते हैं, ठीक है। और इस डायग्राम पे अगर आप फोकस करोगे तो इस डायग्राम में बताया है कि कैसे Slip एक्चुअल में हो रहा है। जैसे मान लो ये ऐसी एक रॉड थी, सिलेंड्रिकल रॉड बना रखी है, राइट। ये जो तुमको दिख रहा है ना, ये एक सिलेंड्रिकल रॉड है पूरी, ठीक है। उस रॉड पे क्या किया, टेंसाइल स्ट्रेस लगाया, ऊपर से भी एक स्ट्रेस लगा रहे हैं, नीचे से भी एक फोर्स लगा रहे हैं, तो टेंसाइल स्ट्रेस अपन ने लगाया, राइट। मान लो उस टेंसाइल स्ट्रेस को मैंने सिग्मा बोल दिया, ठीक। अब क्या होगा कि इस टेंसाइल स्ट्रेस का तुम टेंसाइल लगाओ या कंप्रेसिव लगाओ, दैट डजेंट मैटर, इस टेंसाइल स्ट्रेस का या इस अप्लाइड स्ट्रेस का एक कंपोनेंट shear stress के फॉर्म में एग्जिस्ट करेगा ऑन अ Slip plane, ठीक है। Slip plane क्या था, जिसके अलोंग स्लिपिंग हो रही है, वो हो गया Slip plane, राइट। तो अब देखो ऐसा था कि इनिशियल टाइम पे इस चीज़ को फोकस करो, ये एक पोर्शन बनाया था, तो ये एक पोर्शन यहाँ पे दिखा रखा है कि ये परफेक्ट क्रिस्टल है, अभी यहाँ पे कोई स्लिपिंग नहीं हुई है एटम्स की, राइट। जहाँ पे स्लिपिंग हुई है इस जगह पे, तो इस जगह का देखो माइक्रो स्ट्रक्चर बनाया, इसका माइक्रो स्ट्रक्चर तुम देखोगे तो स्लिपिंग में तुमने देखा कि कैसे एक प्लेन ऑफ एटम जो था, ये पहला प्लेन ऑफ एटम, ये दूसरे प्लेन ऑफ एटम पे Slip कर गया, राइट। ठीक है, इतनी बात क्लियर है क्या? ये था स्लिपिंग के थ्रू plastic deformation होना, ठीक है। और shear stress अप्लाई हुआ था, shear stress जो अप्लाइड स्ट्रेस था उसका एक कंपोनेंट शियर के फॉर्म में यहाँ पे आया, उस shear stress की वजह से यहाँ पे स्लिपिंग हुई, राइट। और जो शियर कंपोनेंट आता है Slip plane पे, one shear component of applied stress जो कि टेंसाइल हो या कंप्रेसिव हो, that doesn't matter, always exist along the slip plane in slip direction, this is called resolved shear stress, ठीक है। जिस shear stress की मैं अभी बात कर रहा हूँ वो कौन सा shear stress है, resolved shear stress, ठीक है।
एक अप्लाइड स्ट्रेस का एक कंपोनेंट हमेशा Slip plane में Slip डायरेक्शन के अलोंग एग्जिस्ट करेगा, जिसको आप Resolved shear stress बोलोगे, ठीक है। और इस Resolved shear stress की एक मिनिमम वैल्यू या पर्टिकुलर वैल्यू, जिस पर्टिकुलर वैल्यू पे, जिस पर्टिकुलर वैल्यू पे क्या हो जाए भैया, Slip स्टार्ट हो जाए, उस पर्टिकुलर वैल्यू को आप क्या बोल दोगे, क्रिटिकली Resolved shear stress, ठीक है, tau C R S S, critically resolve shear stress, ठीक है क्या भैया। ये स्लिपिंग का पूरा mechanism था, डायग्राम से पूरा समझा दिया, आई थिंक आपको क्लियर हुआ होगा, राइट। Slip plane और Slip सिस्टम क्या है उसके बारे में अभी और बातें होगी आगे। अब जरा चलते हैं Twinning की तरफ। देखो Twinning क्या चीज़ है, तो ऐसा है, डेफिनेशन पढ़ो क्या लिखा है, portion of crystal forms mirror image of itself across the plane of twinning, ठीक है। एक पोर्शन जो है क्रिस्टल का वो मिरर इमेज बना लेगा across the plane of twinning, उसको बोल दोगे आप Twinning से फेलियर होना, ठीक है। ये जनरली एचसीपी में होता है, हेक्सागोनल क्लोज पैक सिस्टम में। ऐसे समझ में नहीं आएगा, जरा डायग्राम देखो तो आपको ये चीज़ क्लियर होगी। ये देखो, ये था स्लिपिंग, Slip के थ्रू plastic deformation, और ये बेसिकली दिखा रहा है Twinning को, राइट। तो अब यहाँ पे तुम एक चीज़ देखो कि ये अपना Twinning प्लेन है, उसके अलावा ये रहा पूरा परफेक्ट क्रिस्टल, तो तुमको दिख रहा है कि ये मिरर इमेज बन गई, इस साइड का पूरा पोर्शन इस साइड की मिरर इमेज है, राइट। तो जब इस तरीके से डिफॉर्मेशन होगा, इस तरीके से एटम्स जो है वो मूव करेंगे, तो उस, उस mechanism को तुम क्या बोलोगे भैया, अरे क्या बोलोगे, Twinning के कारण डिफॉर्मेशन हुआ, राइट। ये जनरली किस में होता है, ये generally H C P hexagonal close pack structures में होता है, राइट। ठीक है क्या भैया, डेफिनेशन क्लियर है, एक बार और देख लो। Portion of crystal forms the mirror image of itself across the plane of twinning, right. अब भैया अपन आगे चलते हैं, ठीक है। स्लिपिंग समझ आ गया, Twinning समझ आ गया। अब जरा अपन ये देखते हैं कि Slip plane क्या है, Slip systems क्या है और Slip डायरेक्शन क्या है, राइट। तो भैया ऐसा है कि इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप से ये देखा गया कि जो डिसलोकेशन होता है, dislocation moves along closely packed planes, ठीक है, वो क्लोजली पेक्ड डायरेक्शन के अलोंग मूव करती है, ठीक है।
जो डिसलोकेशन होती है वो हमेशा मूव करती है अलोंग क्लोजली पेक्ड प्लेन्स में, इन क्लोजली पेक्ड डायरेक्शंस के अलोंग, राइट। ये एक्सपेरिमेंटली देखा गया इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप से। तो भैया जो प्लेन्स जिनके अलोंग डिसलोकेशन मूव करती है उनको आप क्या बोल दोगे भैया? अरे उनको क्या बोल दोगे? Slip plane बोल दोगे, राइट। ये बात मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ, प्रीवियस लेक्चर्स में कवर कर चुका हूँ। ये Slip plane जो है वो क्लोजली पेक्ड प्लेन्स होते हैं, या फिर मैं इसे बोल दूं कि plane of highest planar density, right. Planar density क्या होता है अगर आपको ये नहीं पता है तो मेरे इस लेक्चर में जाके देख सकते हैं, मैंने बहुत डिटेल में कवर किया है, राइट। ये था Slip plane. ऐसे ही अगर मैं Slip डायरेक्शन की बात करूं तो भैया Slip डायरेक्शन वो डायरेक्शन होगी जिसमें डिसलोकेशन मूव करेगी अलोंग Slip plane, ठीक। ये क्लोजली पेक्ड डायरेक्शन होगी, मतलब कि इसमें जो एटम्स की Linear Density जो होगी भैया वो क्या होगी? वो हाईएस्ट होगी। अगर Linear Density आपने नहीं पढ़ा है तो मेरे इस लेक्चर में जाके देख सकते हैं, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूंगा, राइट। और इन दोनों का जो कॉम्बिनेशन होता है भैया, Slip plane और Slip डायरेक्शन का जो कॉम्बिनेशन है, राइट, उस कॉम्बिनेशन को ही आप क्या बोलते हो भैया? अरे क्या बोलते हो भैया? उसको अपन बोलते हैं slip system, right, slip system. जैसे अगर एक एग्जाम्पल मैं आपको बताना चाहूँ तो एग्जाम्पल अपन ये समझ सकते हैं कि एफसीसी जो होता है उसमें ये एक Slip सिस्टम में बना रहा हूँ, वन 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 ये सिस्टम ऑफ प्लेन्स बनाया है मैंने, और, और एक और मैं बना रहा हूँ, ये Family of plane बनाया था और ये Family of डायरेक्शन मैंने बनाया है। ये करली ब्रेसेस जो थे ये Family of plane को डिनोट कर रहे हैं और जो एंगुलर ब्रेसेस हैं ये Family of डायरेक्शन को डिनोट कर रहे हैं। ये भी मैं प्रीवियस लेक्चर्स में कवर कर चुका हूँ, ठीक। तो ये जो चीज़ है ना ये पूरा एक Slip सिस्टम को डिनोट कर रहा है। बेसिकली ये एक Slip सिस्टम नहीं है, इसमें टोटल बारह Slip systems आएंगे भैया, क्योंकि Family of planes है और Family of direction है तो उनके अलग अलग कॉम्बिनेशन होंगे, राइट। तो क्या आपको Slip सिस्टम क्लियर है, Slip plane क्लियर है, Slip डायरेक्शन क्लियर है, राइट। अगर इस डायग्राम में अपन बात करें तो भैया ये जो था ये Slip plane समझ में आया, जो Slip plane अभी बना रखा है, ठीक। उस Slip plane के अलोंग भी ये वाली जो डायरेक्शन है, रुको इसको किसी डार्क पेन से दिखाते हैं, ये वाली जो डायरेक्शन है ये हो जाएगी Slip डायरेक्शन, राइट। अरे समझ में आया क्या, क्लियर है क्या यहाँ तक की बात, ठीक है, ओके भैया। अब अपन नेक्स्ट टॉपिक पे मूव करते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट एक आता है कि Slip plane की हेल्प से, Slip सिस्टम की हेल्प से अपन क्या पता लगा सकते हैं, राइट। तो जरा इस जगह पे फोकस करो, ठीक है, इस जगह पे फोकस करो। यहाँ पे ऐसा है कि Slip सिस्टम दिखाए हैं इन एफसीसी, बीसीसी और एचसीपी, राइट।
एफसीसी जो कि फेस सेंटर्ड क्यूबिक है, उसमें एटॉमिक पैकिंग फैक्टर आपको पता है कितना होता है यार, पॉइंट सेवन फोर होता है, राइट। बीसीसी में पॉइंट सिक्स एट होता है, एचसीपी में बात करें पॉइंट सेवन फोर होता है। भैया एफसीसी में जो Slip systems होते हैं वो टोटल ट्वेल्व Slip सिस्टम होते हैं, राइट। मतलब ट्वेल्व कॉम्बिनेशंस यहाँ पे पॉसिबल हैं Slip plane और Slip डायरेक्शन के जिनके, जिनके अलोंग डिसलोकेशन मूव करेगी। डिसलोकेशन का मूव करना मतलब मैंने जो वो जीआईएफ इमेज आपको दिखाई थी वो इमेज को इमेजिन करो, ठीक। उस इमेज में जैसा डिसलोकेशन मूव करी थी लेफ्ट टू राइट, ठीक वैसी बातें हो रही है, ठीक है। तो इसे क्योंकि एफसीसी में ऐसे ट्वेल्व Slip systems पॉसिबल है, तो भैया जो भी मैं अप्लाइड shear stress लगाऊंगा, जैसे मान लो ये बॉडी थी, इस पे जो भी मैं टेंसाइल या कंप्रेसिव स्ट्रेस लगाऊंगा उसका एक कंपोनेंट shear stress के फॉर्म में जाएगा और वो shear stress बहुत ज़्यादा चांस है कि डिसलोकेशन को किसी एक प्लेन के अलोंग मूव करवा दे, क्योंकि भैया यहाँ पे टोटल कितने Slip plane है यार, कितने Slip सिस्टम एग्जिस्ट कर रहे हैं, बारह Slip सिस्टम एग्जिस्ट कर रहे हैं, बोल दो यार। तो high probability of dislocation motion is present in the FCC crystal, right. इसलिए क्या मैं ये बोल सकता हूं कि डिसलोकेशन अगर इजीली इसमें मूव कर गया, डिसलोकेशन अगर इसमें इजीली मूव कर गया मतलब इसमें plastic deformation इजीली हो सकता है, और अगर plastic deformation इजीली हो सकता है तो मैं क्या मैं ये बोल सकता हूं कि भैया जो एफसीसी क्रिस्टल होंगे उनकी डक्टिलिटी हाई होगी यार, बोल दो यार, क्या ये चीज़ क्लियर है? डिसलोकेशन इसमें इजीली मूव कर रहा है इसलिए इसमें डक्टिलिटी हाई होगी और जो स्ट्रेंथ है इनकी वो मॉडरेट होगी, राइट। स्ट्रेंथ जो है वो रिलेटेड है किससे, कि डिसलोकेशन को मूव करवाने में आपको कितना स्ट्रेस लग रहा है उससे रिलेटेड है स्ट्रेंथ, राइट। अब इसमें ऐसा है कि भैया point seven four atomic packing factor है, मतलब जो एफसीसी crystals होता है, जैसे जस्ट मैं एक एग्जांपल से यहाँ पे बता रहा हूँ, उसमें जो एटम्स है वो थोड़े पास पास है, ठीक है, क्योंकि सेवेंटी फोर परसेंट वॉल्यूम जो है क्रिस्टल की वो फील्ड है ना यार एटम्स से। तो भैया ऐसा है कि जब इसमें अपन एक छोटा सा भी shear stress लगाएंगे तो उस छोटे से shear stress से भी Slip जो है हो जाएगा, डिसलोकेशन मूव कर जाएगा, इसलिए इनकी जो स्ट्रेंथ है वो मॉडरेट है, ठीक। स्ट्रेंथ जो है वो क्या है, स्ट्रेंथ जो है वो होता है resistance against plastic deformation. Plastic deformation के अगेंस्ट कितना रेजिस्टेंस कोई बॉडी दे रही है वो होगा स्ट्रेंथ। और अगर तुम एक चीज समझो, जो मैंने तुमको जीआईएफ इमेज दिखाई थी उसमें डिसलोकेशन जो मूव कर रही थी लेफ्ट टू राइट, अगर मैंने कुछ ऐसे कारनामे कर दिए क्रिस्टल में जिनकी हेल्प से डिसलोकेशन के मोशन को मैंने रोक दिया या उसको उसके पाथ में मैं ऑब्स्टिकल प्रोड्यूस कर रहा हूं, तो क्या मैं बोल सकता हूं कि मटेरियल की स्ट्रेंथ बढ़ जाएगी यार, क्योंकि वो प्लास्टिकली डिफॉर्म नहीं हो पाएगा, या उसको प्लास्टिकली डिफॉर्म करने में मेरे को बहुत ज़्यादा हाई स्ट्रेस रिक्वायर्ड है। बोल दो यार, ये यहाँ मैंने तुमको स्ट्रेंथनिंग mechanism सिखा दिया। पूरा स्ट्रेंथनिंग mechanism जो चलेगा उसको मैं नेक्स्ट लेक्चर में कवर करूंगा, वहां पे यही बातें होंगी। डिसलोकेशन के पाथ में अपन बाधाएं उत्पन्न कर देंगे भैया, अरे समझ में आया क्या, क्या बोल रहा हूँ? तो ये चीज़ क्लियर है क्या कि एफसीसी में बारह Slip सिस्टम है, इसलिए डिसलोकेशन के मूव करने की हाई प्रोबेबिलिटी है किसी भी Slip plane के अलोंग, Slip सिस्टम के अलोंग, इसलिए इसकी डक्टिलिटी हाई होगी, इजीली plastic deformation हो जाएगा और इसकी स्ट्रेंथ जो है वो मॉडरेट होगी। जबकि अगर अपन बॉडी सेंटर्ड क्यूबिक स्ट्रक्चर में आए तो, अच्छा एक मिनट रुको, जो एफसीसी थे उनके एग्जाम्पल जो होते हैं gamma iron, right, aluminium, copper, nickel, right, ये सभी तुमको दिखेगा कि सॉफ्ट और डक्टाइल होते हैं, ठीक है। तो अगर मान लो बाय द वे अगर तुम ये इनके एग्जाम्पल याद नहीं भी रख पाओ तो यार एक गेस लगाना हो ना तो ऐसे कर सकते हो कि क्या करो, जो सॉफ्ट एंड डक्टाइल मटेरियल दिखे उसको तुम बोल दो वो जनरली, जनरली बोल रहा हूँ वो एफसीसी क्रिस्टल बनाएगा, ठीक है। इस तरीके से ही मेरे सर ने मेरे को पढ़ाया था, स्वदेश सिंह करके हैं, डॉक्टर स्वदेश सिंह, बहुत ज़्यादा नॉलेज है और जो भी आप कंटेंट देख पा रहे हैं उसमें बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन स्वदेश सर का है, राइट। ऐसे ही अपन अगर बीसीसी की बात करें, बॉडी सेंटर्ड क्यूबिक स्ट्रक्चर की, तो भैया बीसीसी स्ट्रक्चर में जो Slip systems होते हैं टोटल यहाँ पे 48 Slip systems पॉसिबल हैं, राइट। बट इनमें क्या होता है, तुम एक चीज़ देखो कि जो एटॉमिक पैकिंग फैक्टर है वो 68% है। इसका मतलब अगर मैं बीसीसी के लिए बात करूं तो बीसीसी के लिए अपन इन जनरल ऐसे बोल सकते हैं कि एटम्स जो है वो थोड़े दूर दूर है, राइट। थोड़े दूर दूर होने के कारण अगर मेरे को यहाँ पे स्लिपिंग करवाना है, मतलब डिसलोकेशन को मूव करवाना है, या मैं बोल दूँ कि एटम्स को मूव करवाना है, लार्ज नंबर ऑफ एटम को, तो जो मेरे को shear stress लगाना पड़ेगा क्या वो हाई होगा क्या यार? अरे यार वो हाई होगा तब तो बॉन्ड ब्रेक होके एक बॉन्ड, एक, एक जगह का बॉन्ड ब्रेक हुआ और जो अपना डिसलोकेशन था या एक्स्ट्रा हाफ प्लेन था वो आगे की तरफ मूव करेगा, बोल दो यार। तो यहाँ पे मेरे को हाई स्ट्रेंथ, यहाँ पे मेरे को हाई स्ट्रेस लगाना पड़ेगा, इस वजह से जो इनकी स्ट्रेंथ होती है, ठीक है, क्योंकि मेरे को बाहर से बहुत ज़्यादा हाई फोर्स लगाना पड़ रहा है इनको प्लास्टिकली डिफॉर्म करने में, इसलिए इनकी जो स्ट्रेंथ होती है वो हाई होती है, राइट। और डक्टिलिटी अगर अपन बात करें तो इनकी डक्टिलिटी जो है वो मॉडरेट होती है, ठीक है, ये भी इजीली डक्टाइल होते हैं, लेकिन एफसीसी ज़्यादा डक्टाइल है, ठीक है, ये मॉडरेटिवली डक्टाइल है, ठीक है, क्योंकि इनमें भी भैया 48 Slip सिस्टम पॉसिबल है, तो 48 Slip सिस्टम है तो ये तो कंफर्म है कि अगर आप स्ट्रेस लगाओगे तो डिसलोकेशन मूव कर जाएगा किसी भी एक Slip सिस्टम के अलावा, राइट। लेकिन उस, अच्छा वो मूव कर जाएगा इसलिए इनकी जो डक्टिलिटी है वो मॉडरेट है, लेकिन उस डिसलोकेशन को मूव करवाने में स्ट्रेस या जो फोर्स अपने को लगाना है वो बहुत हाई है एज कंपेयर टू एफसीसी, इसलिए इनकी स्ट्रेंथ जो है वो ज़्यादा है, राइट। ये भी plastic deformation देंगे लेकिन उतना नहीं देंगे जितना एफसीसी दे रहे हैं, ठीक है। इसके अगर एग्जाम्पल की बात करूं तो जो अल्फा आयरन है, ठीक है, और अपना वेनेडियम हुआ, क्रोमियम हुआ, ठीक है, और टंगस्टन हुआ, ये सब इसके एग्जाम्पल में आते हैं, बीसीसी के एग्जाम्पल्स में, राइट।
ऐसे ही अगर अपन एच सी पी की बात करें तो भैया ऐसा है कि हेक्सागोनल क्लोज पैक स्ट्रक्चर में टोटल तीन Slip systems पॉसिबल हैं और कुछ हाई टेम्परेचर पे इनमें क्या है कि और भी Slip systems एग्जिस्ट कर जाते हैं, ठीक है, एग्जिस्टेंस में आ जाते हैं, बट इन जनरल अपन बोले रूम टेम्परेचर पे बात करें इनमें टोटल तीन Slip सिस्टम एग्जिस्ट करते हैं। तो अब भैया ऐसा है यार कि इनमें नंबर ऑफ Slip सिस्टम ही बहुत कम है, तो जो भी तुम स्ट्रेस लगाओगे वो स्ट्रेस डिसलोकेशन को मूव ही नहीं करा पाएगा, ठीक, डिसलोकेशन मूव ही नहीं कर पाएगी क्योंकि यार डिसलोकेशन के मूव करने की प्रोबेबिलिटी कम है, क्योंकि सिर्फ तीन Slip सिस्टम यहाँ पे एग्जिस्ट कर रहे हैं और तीन Slip सिस्टम यहाँ पे एग्जिस्ट कर रहे हैं, इसलिए, इसीलिए मैंने शुरू में ही बताया था लेक्चर के शुरुआत में कि जो एचसीपी होता है वो जनरली उसमें फेलियर किस वजह से होता है, twinning की वजह से होता है, उनमें twinning फिनोमिना हो जाता है जिसकी वजह से इनमें plastic deformation होता है, इनमें स्लिपिंग नहीं होता है जनरली, राइट। और इसलिए ये क्या होता है कि ये मटेरियल जो होते हैं जनरली ब्रिटल होते हैं, ठीक है, इनमें डक्टिलिटी बहुत कम होती है, ये जनरली ब्रिटल होते हैं, राइट। तो ये थी पूरी कहानी Slip सिस्टम की, plastic deformation की, राइट। आई थिंक आपको पूरा समझ में आया होगा, अंडरस्टैंडिंग डेवलप हुई होगी, ठीक है। वीडियो आपको कैसा लगा वो कमेंट बॉक्स में लिख के बताना, और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो भैया सब्सक्राइब कर देना, एक बेल आइकॉन दिख रहा होगा उसको प्रेस कर देना, उससे ये होगा जब भी नेक्स्ट टाइम मैं वीडियो डालूंगा आपको नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा। अब अपन मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, खुश रहो, मस्त रहो।